पिछले कुछ सालों में YouTube नाम की प्लेटफॉर्म पे काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिक्स हुआ है and I am not talking about the politics जो कि तुम टीवी पे देखते हो। In fact I am talking about the politics जो कि तुम आजकल YouTube पे ऑलमोस्ट हर महीने देखते हो। अब बात यह आ जाती है कि ऐसी चीज़ें YouTube पे हो कैसे रही है और सबसे बड़ी बात कि क्यों हो रही है। तो YouTube पे भाई एक चीज़ तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है कि तुम्हारे नंबर्स जितने ज़्यादा बड़े होंगे in terms of views and subscribers, लोग तुम्हें उतनी ही ज़्यादा रिस्पेक्ट देंगे in terms of creator. So let's say आज मेरे अगर तीन हज़ार सब्सक्राइबर हैं एंड मेरे किसी फ्रेंड के एक लाख सब्सक्राइबर हैं, so definitely I will respect him because definitely उसने एक लाख सब्सक्राइबर्स करने के लिए काफ़ी मेहनत की होगी। अब पिछले कुछ दिनों से ट्विटर पे काफ़ी कुछ हो रहा है यूट्यूब कम्युनिटी से रिलेटेड। तो कुछ दिनों पहले एक बहुत ही फेमस ट्विटर अकाउंट ने एक ट्वीट किया जिसमें एक थर्टीन टू फोर्टीन सेकंड्स की वीडियो थी जिसमें dank rishu सरदार वल्लभ भाई पटेल की तरफ डेरोगेटरी स्टेटमेंट्स बोल रहा था। अब obviously Sardar Vallabh Bhai Patel was very respected even as of today, तो ट्विटर की जनता काफी ज्यादा भड़क गई। As of today which is fifth of July two thousand twenty one, dank rishu का उस ट्वीट पे almost thirty five thousand views है, जो कि ट्विटर पे एक बहुत ही ह्यूज अमाउंट है and that means it has reached to a lot of people. उस पर्टिकुलर ट्विटर अकाउंट ने दिल्ली पुलिस को भी टैग किया था और बोला था कि ये जो डेरोगेटरी स्टेटमेंट्स दे रहा है वो डेफिनेटली सही नहीं है। अब इस चीज़ में मुझे प्रॉब्लम क्या लगी, तो जब मैंने थोड़ा रिसर्च किया तब मुझे पता चला कि ये जो थर्टीन सेकंड्स की क्लिप दिखाई गई है वो पूरी क्लिप है ही नहीं। और दूसरी बात, ये जो क्लिप्स है वो काफ़ी ज़्यादा पुरानी है जब dank rishu जस्ट स्टार्ट कर रहा था। और उस क्लेम वाले ट्विटर अकाउंट का रिप्लाई देते हुए lakshay choudhary कहता है कि और ये दूसरों को तमीज़ सिखाते हैं, एंड this and that, भाई खुद हो जा पहले। सो बेसिकली ये मैटर था जो कि ट्विटर पे चल रहा था। अब मैंने जब थोड़ा रिसर्च किया इस चीज़ पे तो काफ़ी कुछ पता चला। सो बेसिकली जिस अकाउंट से ये dank rishu वाली पुरानी वीडियो अपलोड की गई थी एंड दिल्ली पुलिस को टैग किया गया था, वो अकाउंट lakshay choudhary को फॉलो करता है। इनफैक्ट lakshay choudhary भी उस अकाउंट को फॉलो करता है। अब जिन्हें नहीं पता, Lakshay Chaudhary is very active on Twitter and इस चीज़ के वजह से काफ़ी बार काफ़ी लोग अफेंड हुए हैं उसके ट्विटर स्पेसेस से। अगर तुम्हें नहीं पता तो तुम थोड़े बहुत अकाउंट स्क्रोल करोगे तो तुम्हें समझ आ जाएगा। इस बीच में lakshay choudhary रात के वक्त ट्विटर स्पेसेस पे काफी ज्यादा एक्टिव था। अब जिन्हें नहीं पता ट्विटर स्पेसेस क्या होता है, सो बेसिकली वहां पे तुम अपना रूम स्टार्ट कर सकते हो जस्ट लाइक क्लब हाउस। तो जब भी lakshay choudhary और सम्राट भाई रहते थे ट्विटर स्पेसेस में तो काफी बार काफी लोग ऑफेंड हो जाते थे, क्योंकि कुछ ऐसी बातें हमेशा या तो लक्ष्य बोल देता था या कोई और बोल देता था, जिसके वजह से काफी लोग ऑफेंड हो जाते थे। अब लक्ष्य की ट्वीट का रिप्लाई देते हुए dank rishu डालता है, but you said you like the video, लमाओ। उसके बाद dank rishu ने दो स्क्रीनशॉट्स भी डाले उस टाइम के जब लिटरली lakshay choudhary ने कहा था कि उसे वो वाली वीडियो पसंद आई। Now let's talk about one more thing कि कुछ दिनों पहले flying beast का भी एक वीडियो, काफी ज्यादा पुराना वीडियो वायरल गया था, जिसमें वो ट्रेन की पटरी पे एक कॉइन रख रहे थे and he was I think testing कि वो मैग्नेट बनता है या नहीं। अब उस वीडियो की भी क्लिप काट के किसी ने ट्विटर पे डाल दी और रेलवे मिनिस्ट्री को टैग कर दिया। Now honestly tell me, as an audience will you do this? I mean दो साल या तीन साल पुरानी वीडियो पे कौन ही जाके इतना ज़्यादा मेहनत करता है। So right now if you are a content creator और you are thinking to become a content creator, ये चीज़ हमेशा समझ लो कि जैसे ही तुम्हारे नंबर्स थोड़े से बड़े हो जाएंगे there will be a lot of people to pull you down. अब ऑनेस्टली ऐसे केसेस में तुम्हें कैंसिल कल्चर बहुत ही अच्छी तरीके से दिखेगा और अगर तुम्हें नहीं पता कि कैंसिल कल्चर क्या होता है तो यहाँ कहीं आई बटन पे उसका लिंक दिया होगा, तो बस आई बटन पे क्लिक कर दो and you will reach to that video. But उससे पहले ये वीडियो देख लो। अब कुछ दिनों पहले गौरव जोन नाम का एक काफ़ी फेमस व्लॉगर अरेस्ट हुआ था and then people realise the value and the power of social media. अब वो क्यों अरेस्ट हुआ था वो तुम सबको पता है कि उसने अपने डॉगी को ही उड़ा दिया था हवा में। I think that was the time जब काफ़ी बड़े यूट्यूबर्स को ये रियलाइज हुआ कि यूट्यूब पे ऑनेस्टली काफ़ी ज़्यादा फिल्टर्ड कंटेंट डालना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारी एक गलती can land you up in a jail. बात करें lakshay choudhary की, तो dank rishu के इस केस के बाद ऑनेस्टली सबको पता चल गया कि lakshay choudhary जानबूझ के कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश करता है, because honestly his content revolves around controversy. And अगर dank rishu गलती से भी उसके ट्वीट पे थोड़ा सा रफ रिप्लाई कर देता तो काफ़ी लोग कैपिटलाइज कर सकते थे इसके through, majorly dank Rishu and Lakshay Chaudhary. And obviously सम्राट भाई को कौन ही भूल सकता है, आफ्टर ऑल इतने सारे ब्रांड डील्स जो लाके दे रहे हैं। टॉकिंग अबाउट dank rishu, तो हाँ डेफिनेटली dank rishu ने गलती तो की थी एंड उसे माफ़ी भी मांगनी चाहिए, but at the same time इतनी पुरानी वीडियो को अगर तुम उठा के पब्लिक डोमेन में डाल रहे हो और इतने सालों बाद रिपोर्ट कर रहे हो, सो I don't feel कि ये कोई सेंस बनाता है as a consumer perspective. But हाँ डेफिनेटली अगर तुम लेट से flying beast के ऑपोजिशन वाले हो या फिर dank rishu के ऑपोजिशन वाले हो तो डेफिनेटली ऐसी हरकतें तो तुम करोगे ही। But honestly at the end of the day ऐसी चीज़ें करने से कोई फ़ायदा नहीं है। फन फैक्ट तो ये है कि ना वो वाला वीडियो का पार्ट आज के वक्त dank rishu के चैनल पे अवेलेबल है, तो फिर तुम समझ ही सकते हो कि किस बंदे के पास इतना ज़्यादा टाइम है कि वो इतनी सारी चीज़ें कर रहा है। वैसे यूट्यूब से किसी की डिलीटेड वीडियो निकालना काफ़ी ज़्यादा आसान है। दूसरी बात, उस वक्त उन दोनों के ही मिलियंस या लाखों में व्यूज़ या सब्सक्राइबर्स नहीं आते थे, तो अगर किसी ऑडियंस को उस वक्त दिक्कत होती तो यार ट्विटर तो उस वक्त भी एग्जिस्ट करता था। ये सारी चीज़ें ऑनेस्टली बताऊं तो इंटेंशनली की जाती है, जिससे एक पर्टिकुलर क्रिएटर की ब्रांड वैल्यू गिरे, लोग सोचे कि ये क्रिएटर अच्छा नहीं कर रहा है या फिर इस क्रिएटर में काफ़ी सारे फ्लॉज हैं। So at the end of the day इस यूट्यूब पॉलिटिक्स से तुम बस दो चीज़ें सीख सकते हो। पहला तो ये कि इंटरनेट पे तुम्हें कोई भी ग्रो होता हुआ नहीं देखना चाहता, not even your friends. And दूसरी बात ये कि अगर कोई तुम्हें जानबूझ के पोक कर रहा है इंटरनेट पे, so definitely he wants to gain subscribers and views from you. Think about it. तो बस यार आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर तुम्हारी कोई ओपिनियंस है so make sure that you drop that in the comments below. The top three comments from the last video are by Nidhi Singh, Bittu Khayalia and uh, Soumya Sharma. So make sure that you are at least subscribing them or showing them some love. With that being said, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो। ऑल्सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करना मत भूलना। ऑल्सो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना, जिससे मैं तुम्हें बिहाइंड the scenes दिखा सकूँ हर एक वीडियो के। ऑल्सो मैं डीएम्स के भी रिप्लाई देता हूँ। ऑल्सो अब से आने वाली सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म लिंक रहेगा, गूगल फॉर्म लिंक। तो अगर तुम्हें मुझे कोई वीडियो आइडिया सजेस्ट करना है तो तुम डायरेक्टली उस गूगल फॉर्म लिंक पे जाना और अपने वीडियो आइडिया सजेस्ट कर देना, and that is how I can pick your ideas and I will definitely give credits to you in the description. So with that being said, thank you so much for watching this video. I'll see you in the next one. Till then, bye.
Sliding in the plane, call it jet ski. She be acting freaky when she with me. When I go, would you even miss me? When I go, would you even?